असलामनेकों मैं यूट्यूफ फैमली वालकम बेक तो माय चानल रियल ब्यूटी सीक्रेट ट्रेंट्स कैसे हैं आप सब उमीद है कि आप सब बिल्कुल ठीक होंगे तो फ्रेंट्स आज मैं आप अपने सामने एक बहुत ही क्यूट सी बच्ची को देख रहे हैं आज हम इसका को एकसर कम्प्लेयन आता है कि उनका अनिक इक्वेल होता रहता है या कहीं न कहीं से कोई एक्सा हैर निकलाते हैं जैसे नेक्स से तो हम लोग इस सीहर करें चाहरी हो और गाइडलाइन के सात्थ आपको शेयर करूँगी ताकि आप बहुत अच्चा हैर काट डन करके दें अ अच्छे से बनाया करें, जब आप अपने partition hair की अच्छी कर लेंगे तो आपको haircut हमेशा अच्छा होगा हमारी mistake जो होती है, वो वहीं प्याती है जब हम hairs की partition अच्छे से नहीं करते तो जनाब front से हमें franchise बनाने थे, उसके लिए हमने हमें बाकी hairs को clip किया थाके हम जो पीछे से extra बालना ले लें, जितने हमें चाहिए उतने ही लें और front ये जो franchise बना रहे हैं जिसे baby cut भी कहते हैं ये बच्छी को ये hair style बहुत suit करता है, बहुत अच्छा लगता है, cute look आता है ये जो hairs हैं वो माशालला काफी silky और straight हैं तो हम लोग bob cut के साथ साथ हम लोग इसके step भी बनाएंगे 90 degree पर जाके तो आप ये वीडियो को end तक जरूर देखे का इंशाला आप के लिए बहुत useful रहने वाली है अजय के येदी का इंशा बाकी के भी देश warmडे के लिए के बाकी चर देखे कर दो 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 कर कि अ कि वो हुआ है कि इढ़ पास बनी सेटेए संफ डराइर लंग कर दो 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 कर झाल झाल दोस्तों मुझे उमीद है कि यह haircut मैं आपको बड़ा अच्छे से समझा रही हूं फिर भी अगर आप मजीद कुछ मेरे से पूछना चाहें तो आप पूछ सकते हैं मैं आपको ज़रूर इसका reply दूँगी आप comment section में मुझे पूछ सकते हैं अगर आप कुछ भी मजीद पूछना चाहें तो सबसे पहले तो आपने nose के इसाप से अपना चेक कर लेना है कि आप जो haircut कर रहे हैं पूरा balance में आ रहा है कहीं balance आउट तो नहीं जा रहा है इसका तो जनाम इस haircut को complete करने के बाद जैसा कि मैंने आपको बताया है कि neck से हमने hairs को check करना है कि वो बार में कुछ बाकी न रह जाए क्योंकि high neck और बचों के dress की वज़ए से अकसर ऐसा होता है कि जो हमारे जो neck पे hairs हैं वो कुछ बाकी रह जाते हैं तो hairs को बार-बार कानों के पीछे से भी निकालके और neck से भी बार-बार comb करते वी चेक कर ल और friends साथ-साथ मैं आपसे यह भी request करना चाहूंगी कि अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो या आपके लिए helpful रहे तो please मेरी वीडियो को like कीजेगा आगे दोस्तों के साथ share कीजेगा और अगर आप मेरे चैनल पर first time आया है पहली बार आपने मेरी वीडियो देखी तो आप please मेरे चैनल को subscribe कीजेगा और bell icon को दुबाना ना भूलिएगा ताकि मेरी जब भी कोई नई वीडियो आए मैं आपके साथ share करूँ तो उसका notification आपको receive हो जाए हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ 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 ह and I'm in love for you so strong a girl I'm finished in the way I'll do it and you'll see how good it is you can do it and when I'm going to do it I'll do it so I'll have to go on long hair and I'll do it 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 I'll be sure to see it I'll take the hair and I'll find the guide line that I'll do it and we'll cut the hair so now you can see how good the hair is and how healthy the hair is and how much the hair has cut and how healthy the hair is but how healthy the hair is people understand that hair is hulky it's okay that hair is cut the hair is cut but then the hair is very well and it's very good it's also that hair is cut or straight or thin you can do it that you can do it with the hair and the hair looks and the hair looks very good वीडियो पे मिलूंगी, आलाफेज